शुरुआत करते हैं दोस्तों आज के न्यूज़पेपर की। हम पहली जो न्यूज़ यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं वो जी ट्वेंटी के समिट के समापन से रिलेटेड है। जी ट्वेंटी की जो बैठक है वो अब समाप्त हो गई है, रहेगी उसकी अध्यक्षता ब्राज़ील की तरफ से की जाएगी। तो इस अध्यक्षता को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के द्वारा ब्राज़ील को सौंप दिया गया है। कुछ कुछ महत्वपूर्ण इस बार मुद्दे रहे जिनके ऊपर चर्चा हुई। सबसे इम्पोर्टेंट जो इशू था वो अफ्रीकन यूनियन मेंबरशिप को लेकर के था। मतलब कि इस बार जी ट्वेंटी में एक नया ग्रुप जुड़ गया है जिसका नाम है अफ्रीकन यूनियन। एक तो यूरोपियन यूनियन है ही, इसके साथ साथ में कुल मिलाकर के देखा जाए जी ट्वेंटी में उन्नीस देश आते हैं और एक ग्रुप आता है, एक संगठन आता है। अब दो संगठन मिल जाएँगे और जी ट्वेंटी अब जी ट्वेंटी वन बन जाएगा। काफ़ी कुछ नए नए मुद्दे यहाँ पर हमको देखने को मिलते हैं, जैसे कि न्यू दिल्ली डिक्लेरेशन देखने को मिला, अफ्रीकन यूनियन की मेंबरशिप इसमें हमें देखने को मिली, प्रधानमंत्री ने हैंडओवर कर दिया है सेरेमनियल गेवल को, किसको, प्रेसिडेंट लूला डी सिल्वा को। तो ब्राज़ील जो है अब नेक्स्ट जी ट्वेंटी की प्रेसिडेंसी करेगा। He holds meeting with visiting leader. इसके अलावा यहाँ पर कहा जाता है कि देखिए अभी और कुछ एक दो महीने का टाइम है हमारे पास में। इस टाइम पीरियड में प्रधानमंत्री का कहना है कि हम फिर से एक वर्चुअल समिट रखना चाहते हैं ताकि अभी तक हमने जो काम किए हैं उसमें कुछ प्रोग्रेस हो पाई है कि नहीं हो पाई है, इसके ऊपर हम चर्चा कर सकें। दिल्ली समिट ने विटनेस किया है कुछ हाई पॉइंट जिसके अंतर्गत हम देख सकते हैं अफ्रीकन यूनियन को एडमिट किया गया था as a new G twenty member. This was followed by personal announcement by the Pradhan Mantri Narendra Modi on the joint declaration of summit. तो प्रधानमंत्री के द्वारा जो हाल फिलहाल में जॉइंट डिक्लेरेशन किया गया था इस समिट में, जिसको अडॉप्ट किया गया था सभी देशों की सहमति के साथ में। इसके इसके अलावा यहाँ पर हम देखते हैं पर चर्चा होती है। Soon after he declared end of the summit, Mister Modi held a series of meeting with visiting leader. जैसे ही इसकी बात करी जाती है, इसके बाद हम देखेंगे सभी लीडर के साथ में एक के बाद एक प्रधानमंत्री मुलाकात करते हैं। इसमें इंक्लूडिंग थे जर्मन के chancellor Olaf Scholz, president Lula da Silva, president of European Commission Ursula von der Leyen, Turkish president Recep Tayyip Erdogan and South Korean president Yoon Suk Yeol. तो इनके साथ में अलग से बातचीत भी करी गई है।
इसके बाद एक रिपोर्ट आई जिसको हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे, वो कि डोमेस्टिक डिस्ट्रेस को बताती है कि घर में महिलाएँ कितना तनाव को फील करती हैं और यही तनाव को फील करते करते फिर वो अपनी जान दे देती हैं, आत्महत्या कर लेती हैं। यह जो टेबल प्रस्तुत किया गया है, ये कलेक्टेड किया गया है नेशनल क्राइम रिकॉर्ड ब्यूरो के accidental death and suicide in India report से and national family health survey 2019 से 21 को भी इसमें शामिल किया गया है। टेबल फर्स्ट यहाँ जो बनी हुई है, यहाँ पर बताया जाता है share of housewife in total female suicide. Total जितने भी फीमेल आत्महत्याएँ कर रहे हैं उसमें जो गृहिणी हैं, हाउस वाइफ्स हैं, वो कितना सुसाइड कर रही हैं, वो इस परसेंटेज को बताता है। Has remained above the 50% mark for the several years now. तो बहुत सारे लंबे सालों से यदि हम डाटा उठा करके देखेंगे तो उसमें 50% ज़्यादातर जो हैं महिला ही हैं। तो फर्स्ट नंबर की टेबल यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कितना कितना परसेंटेज रहा है हाउस वाइफ का सुसाइड वाली कंडीशन में। 2021 में फीमेल सुसाइड हुए थे, टोटल जो यहाँ पर सुसाइड हुए हैं आप देख सकते हैं पैंतालीस हज़ार छब्बीस, इसमें से 51% जो है हाउस वाइफ है। 2020 में चौवालीस हज़ार चार सौ अंठानवे, इसमें भी 50.3% हाउस वाइफ हैं। 2019 में इकतालीस हज़ार था, इसमें 51% था। 2018 में 54% था, 2017 में 52, 2016 में 51, 2015 में 53 और 2014 में सैंतालीस दशमलव चार परसेंट था। टेबल नंबर टू की यदि हम बात करें तो यहाँ पर बताया जाता है कि 30% से भी ज़्यादा जितने भी सुसाइड हो रहे हैं उसका 30% से भी जो ज़्यादा हिस्सा है मैन एंड वुमेन का were due to issue relating to family और मैरिज। मेनली यहाँ पर जो सुसाइड हो रहे हैं उसका रीज़न बताया जा रहा है या तो शादी का या तो फिर फैमिली से रिलेटेड इशू का। जैसे कि 2021 में बात करें 38% जो आत्महत्याएं हुई थी वो तो या तो फैमिली से रिलेटेड थी या तो फिर शादी से रिलेटेड थी। 2020 में 38, 2019 में 37%, 2018 में 36%, 2017 में 35, 2016 में 34 और 2015 में 32%। अब यहाँ पर टेबल नंबर तीन को यदि हम देखें तो यहाँ पर बताया जाता है शेयर ऑफ मैरिड वुमेन जिनकी उम्र है 18 से 49, whose husband had demonstrated specific type of controlling behaviour across wealth quintile. यहाँ एक वर्ड यूज़ किया गया है, इसका मीनिंग हम देख लेते हैं।
तो 2019 से 21 के बीच में बताया जा रहा है कि 18 से उनचास साल की महिलाएँ हैं, ठीक, जिनके हस्बैंड ने डिमोन्स्ट्रेट प्रदर्शित किया है पार्टिकुलरली कंट्रोल टाइप का बिहेवियर, चाहे वो वेल्थ को लेकर के हो चाहे फिर अदर चीज़ को लेकर के हो। वेल्थ क्विंटिटाइल्स की बात करें, lowest, second, middle, fourth and highest. Jealous और angry if she talks to other man, बताया जा रहा है कि यदि वो किसी महिला दूसरे पुरुष से बात करने लग जाए, या फिर frequently accuses her of being unfaithful. कुछ पुरुष ऐसे रहते हैं जो कि महिला के ऊपर आरोप लगाए जा रहे हैं कि वो अनफेथफुल है, उसके ऊपर मैं भरोसा नहीं कर सकता। कुछ ऐसे भी हैं does not permit her to meet her female friend, female friend से तक नहीं मिलने दिया जाता, कुछ पुरुष ऐसे भी हैं। Try to limit her contact with her family, family से कॉन्टैक्ट नहीं करने दिया जाना। इसके अलावा insist on knowing where she is at at all time, अभी बताते रहो कि आप कहाँ पर हो, हर समय उससे क्वेश्चन पूछते रहना। इसके अलावा कुछ ऐसी भी महिलाएँ हैं जो कि फ्यूल करते हैं does not trust her with any money, मतलब कि देखा जाए तो पैसे के साथ में उसके ऊपर बिल्कुल भी भरोसा नहीं करते हैं पत्नी के ऊपर। कुछ इस प्रकार के भी एग्जाम्पल हम यहाँ पर देखते हैं। इसका परसेंटेज बताया जाता है, इस परसेंटेज को हम देख सकते हैं। इसके बाद चौथे नंबर की टेबल यदि हम देखेंगे तो यहाँ पर बताया जा रहा है कि 35% महिलाएँ ऐसी हैं जो कि गरीब परिवार से आती हैं और उन्होंने फेस किया है कुछ एब्यूज़ का, जैसे कि फिजिकल और सेक्सुअल और इमोशनल वायलेंस की बात करें, लोएस्ट में कितना रहा, सेकंड में कितना रहा, मिडल में कितना रहा, फोर्थ में कितना रहा और हाईएस्ट में कितना रहा। Have sought help from any sources, क्या उनको कोई सोर्स मिल, सोर्स से हेल्प मिल पाई है कि नहीं मिल पाई है, उसका परसेंटेज यहाँ पर देख सकते हैं। पाँचवें नंबर की जो टेबल यहाँ पर बनाई गई है इसमें बताया जा रहा है कि less than forty percent of married women in the poorest quintile said they can visit places such as market alone. कुछ 40% महिलाएँ ऐसी हैं जो कि मैरिड हैं और उनका कहना है, ठीक है, और ये गरीब फैमिली से आ जाती हैं, उनका कहना है कि हम जो है मार्केट अकेले घूम सकती हैं, ऐसी महिलाएँ कितनी हैं। Share who have money that they can decide how to use, कुछ शेयर बताया जा रहा है कि भाई कितनी परसेंट महिलाएँ ऐसी हैं जो कि जिनके पास में हाथ में पैसा दिया जाता है वो अपने हिसाब से यूज़ कर सकती हैं। फिर अगला परसेंटेज बताया जाता है share who can go alone to market and health facility and places outside village.
अकेले मार्केट जा सकती हैं, हेल्थ की फैसिलिटी उनको प्रोवाइड करी जा रही है and places outside village. Health facility and places outside village की बात करें तो जैसे कि जहाँ पर वो रह रही हैं वहाँ से कितनी दूर में हॉस्पिटल की फैसिलिटी है या फिर आउटसाइड विलेज तो नहीं जा रही हैं, ऐसी कुछ परसेंटेज यहाँ पर बताया जाता है। यहाँ पर एक वर्ड यूज़ किया है बार बार जो है क्वाइंटाइल का। क्वाइंटाइल का मतलब जो होता है कि पाँच इक्वल ग्रुप में हमने महिलाओं को बांट दिया था। Any of five equal groups into which a population can be divided according to the distribution of values of particular variable. तो यहाँ पर क्वांटाइल वर्ड यूज़ किया गया है बार बार, इसका मीनिंग हमको देखना है, ठीक है, इसको आप ध्यान में रखिए। टेबल नंबर पाँच हमको ये बताया जा, बता रहा है कि चवालीस परसेंट से भी कम मैरिड वुमेन ऐसी हैं जो कि पुअरेस्ट क्वांटिटाइल वाली कैटेगरी में आ रही हैं। उनका कहना है कि they can visit places such market alone. तो गरीब जो महिलाएँ हैं वो फोर्टी परसेंट ही ऐसी हैं जो कि अकेले मार्केट जा सकती हैं। A slightly higher share of them said that they can they had money which they could decide how to use. इसका थोड़ा सा ज़्यादा ही परसेंट ऐसा है महिलाओं का जो कि कह देंगे हमारे पास में पैसा है और हम ये डिसाइड करेंगे कि हम कैसे करके उसको खर्चा कर सकते हैं। इसके बाद हम सीधे एडिटोरियल वाले हिस्से की तरफ चलते हैं और देखते हैं प्रमुख एडिटोरियल्स को। तो जो पहला एडिटोरियल हम डिस्कस करने वाले हैं वो डार्क पैटर्न पर आधारित। तो सबसे पहले हम डार्क पैटर्न के बारे में बेसिक जानकारी देखने वाले हैं। अभी डार्क पैटर्न जो है कुछ समय पहले भी न्यूज़ में रहा था। हाल फिलहाल में भारत सरकार के उपभोक्ता मामले, खाद्य और सार्वजनिक वितरण मंत्रालय ने डार्क पैटर्न के मुद्दे को हल करने के लिए उपभोक्ता संरक्षण के लिए दिशा निर्देश विकसित करने के लिए सत्रह सदस्यीय कार्यदल का गठन किया था। कमेटी का इन्होंने गठन किया था, इसके मेंबर हैं सत्रह। अब यहाँ पर क्या हो जाता है, जैसे कि हम हो गए उपभोक्ता और कुछ ऐसी कंपनियाँ हैं जिनसे हम सामान खरीदते हैं, जैसे कि अमेजन हो गया, फ्लिपकार्ट हो गया, या फिर कोई भी अन्य प्लेटफार्म की यदि हम बात करें तो उनकी बात कर रहे हैं। किसी भी रूप में जहाँ पर आप एक ग्राहक हैं। तो मंत्रालय ने डार्क पैटर्न पर जानकारी इकट्ठी करने के लिए राष्ट्रीय उपभोक्ता हेल्पलाइन पर प्राप्त शिकायतों को वर्गीकृत करना चालू कर दिया है। बहुत सारी कंप्लेन आ रही थी उपभोक्ता फोरम पर, ठीक, कंज्यूमर फोरम पर बहुत सारी कंप्लेन आ रही थी, तो उन्हीं कंप्लेन को अलग-अलग टाइप में डिवाइड कर दिया है और उसी के हिसाब से फिर नियम कानून बनाए जाएँगे।
अब इनका जो यूज़ है केंद्रीय उपभोक्ता संरक्षण प्राधिकरण के द्वारा उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 2019 के अंतर्गत कार्रवाई के लिए किया जा सकता है। डार्क पैटर्न की यदि हम बात करें, डार्क पैटर्न जिसको हम भ्रामक पैटर्न के रूप में भी जानते हैं, जैसे कि एग्जाम्पल के तौर पर कहीं कोई कंपनी है, किसी भी चीज़ में आप रजिस्टर्ड हो रहे हैं, चाहे वो शादी डॉट कॉम हो या फिर कहीं भी किसी भी प्रकार से यदि आप रजिस्टर हो रहे हैं किसी भी वेबसाइट में, इसके लिए आपको जीमेल देना है, आपको अपना मोबाइल नंबर देना है। फिर मोबाइल नंबर देने के बाद ये क्या काम करती हैं, आपको आपके जन्मदिन की बधाई देंगी, कुल मिलाकर के अपने ऑफ़र के बारे में मैसेज करते रहेंगे। ऐसे ही आज के टाइम में कुछ कोचिंग वाले भी यही चीज़ करते हैं। तो ये एक प्रकार से भ्रामक पैटर्न के रूप में जाना जाता है। कुछ वेबसाइट और ऐप्स द्वारा उपयोगकर्ताओं को उनकी इच्छा के विरुद्ध कार्य करने के लिए मनाना या फिर ऐसे कार्य जो व्यवसायों के लिए फ़ायदेमंद नहीं हों, उन्हें हतोत्साहित करने हेतु उपयोग की जाने वाली रणनीति होती है डार्क पैटर्न। अब जैसे मैं ख़रीदना नहीं चाह रहा हूँ, फिर भी कंपनी चाह रही है कि नहीं व्यक्ति खरीदे, तो इसके लिए यदि वो मुझे मनवाने का काम कर रही है टेक्स्ट मैसेज भेज करके, मुझे बर्थडे विश करके या फिर अन्य किसी माध्यम से, तो वो भी एक प्रकार से डार्क पैटर्न के अंतर्गत आ जाता है। इस शब्द का 2010 में एक user experience designer Harry Brignull द्वारा पहली बार यूज़ किया गया था। इस पैटर्न में ज़्यादातर संज्ञानात्मक पूर्वाग्रहों का फ़ायदा उठाते हुए अनुचित तात्कालिकता, जबरन कार्रवाई, छिपी हुई लागत आदि जैसी रणनीति अपनाई जाती है। इसमें कौन-कौन सी टेक्निक अपनाई जाते हैं इसके बारे में यहाँ पर बताया जाता। वो आपको नहीं बताएँगे कि रियल में आपको ये इतनी की पड़ने वाली है करके, वो बोल देंगे कि फिफ्टी परसेंट का ऑफर चल रहा है, बस हो गया। अब यहाँ पर वर्ड यूज़ किया गया जैसे कि झूठी तात्कालिकता। झूठी तात्कालिकता का कैसे बोल सकते हैं कि ज़बरदस्ती बोलते हैं कि ऑफ़र आज के लिए ही है, बस हो गया, इसके बाद कोई ऑफ़र नहीं है। फिर होता है बास्केट स्नीकिंग। उपयोगकर्ता की सहमति के बिना शॉपिंग कार्ट में अतिरिक्त उत्पाद या फिर सेवाएँ जोड़ दिया जाना, ऐसा भी होता है। आप नहीं चाह रहे हैं, आपने नहीं किया, फिर भी अतिरिक्त एक्स्ट्रा उसमें जुड़ जा रही है। उपभोक्ता को शर्मिंदा करने वाली कुछ गतिविधियाँ करना, किसी विशेष विश्वास या दृष्टिकोण के अनुरूप ना होने के लिए दोषी साबित कर उपभोक्ताओं की आलोचना करना या फिर उन पर हमला करना। आप यदि ले लेंगे तो अच्छे हैं और नहीं लेंगे तो बुरे हैं, जो ले रहे हैं क्योंकि वो सब लोग अच्छे हैं, इस प्रकार से। इसके अलावा जबरन कार्रवाई। अब ऐसी चीज़ जो हम नहीं करना चाहते हैं वो चीज़ यदि करने के लिए हमें मजबूर किया जाए, जैसे कि किसी सेवा के लिए साइन अप ज़रूरी नहीं है फिर भी साइन अप कराना। फिर आ जाता है नैगिंग, लगातार आलोचना, शिकायतें और कार्रवाई के लिए अनुरोध करना। फिर हो जाता है सदस्यता जाल। किसी सेवा से जुड़ना आसान है लेकिन छोड़ना अत्यंत कठिन है। यहाँ विकल्प आदर्श है, इसमें कई चरणों की ज़रूरत होती है।
अब चलते हैं हम एडिटोरियल की तरफ। तो इसमें बताया जा रहा है कि देखिए अभी जो ऑनलाइन कारोबार हो रहा है ना, सब कंपटीशन बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। हर कोई चाहता है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अपने उत्पाद को बेचें, ठीक है, या फिर ज़्यादा से ज़्यादा कैसे करके हम अपने यूज़र्स को बढ़ा सकते हैं। इसके लिए बहुत ज़्यादा बेईमानी से भरे तौर तरीकों को अपनाया जा रहा है। इसको रेगुलेट करने की जो कोशिश है लंबे समय से की जा रही है। डार्क पैटर्न के रूप में जाने वाले घातक ई कॉमर्स कारोबार के तौर तरीकों को रेगुलेट करने की दिशा में भारत ने जो कदम उठाया है ये स्वागत योग्य है। काफ़ी लंबे समय से इसका इंतज़ार था। इस सेक्टर के हितधारकों और उपभोक्ता अधिकार समूहों के साथ साथ सरकार के परामर्श के बाद डार्क पैटर्न को रोकने और इसको रेगुलेट करने के लिए एक मसौदा दिशा निर्देश तैयार किए गए हैं और 5 अक्टूबर तक लोगों से टिप्पणी मांगी गई है कि आप अपने विचार यहाँ पर साझा करिए। यहाँ पर उम्मीद करी जा रही है कि ये जो ज़रूरी मुद्दा है काफ़ी लोगों का ध्यान खींचेगा। जब ब्रिटेन के उपयोगकर्ता अनुभव के शोधकर्ता हैरी ब्रिंगुल ने 2010 में डार्क पैटर्न शब्द को गढ़ा था। तो फिर से यही बात बताई जाती है कि डार्क पैटर्न जो शब्द है आखिर है क्या, इसको पहली बार किसकी तरफ से यूज़ किया गया था। गूगल जैसी यदि हम बात करें को एक सहज और हानिरहित खोज इंजन पहले हम मानते थे कि गूगल में यदि हम जा रहे हैं, सर्च कर रहे हैं कोई भी चीज़ को, तो इसमें कोई हमको दिक्कत नहीं है। तब फेसबुक ने लंबे समय से टूट चुके लोगों के संपर्क को दोबारा स्थापित किया। फेसबुक ने सोचा कि कैसे करके मैं मेरे जो ग्राहक हैं उनको फिर से वापस ला सकता हूँ, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को मैं कैसे करके इंगेज करके रख सकता हूँ। मुनाफाखोरी का डार्क पैटर्न तो सामने आ ही गया, लेकिन गोपनीयता, समय, ऊर्जा और खर्च होने वाले पैसे हमें कहाँ ले जाएँगे, इसको लेकर उपभोक्ताओं के बीच में जागरूकता नहीं आई है। बहुत सारे एग्जाम्पल आपको देखने को मिल जाएँगे जहाँ पर डार्क पैटर्न का यूज़ किया जा रहा है। मसलन जहाज़ का टिकट बुक करते समय ट्रैवल इंश्योरेंस अपने आप टिक हो जा रहा है। यही चीज़ आप देखेंगे ट्रेन का टिक बुक टिक बुक करते हैं तो उस इतना छोटा सा डिब्बा में उसको दर्शाना पड़ता है, हटाना पड़ता है, नहीं हटाएँगे तो दस रुपया जो है आपका व्यर्थ में चले जाएगा। इसी तरह ई कॉमर्स वेबसाइट का एक्सेस पाने के लिए ईमेल आईडी या फिर फ़ोन नंबर एकदम ज़रूरी बना दिया गया है। ई कॉमर्स वेबसाइट जैसी फ्लिपकार्ट, अमेजन है या फिर ईबे है और जितने भी प्रकार की हैं। उसके बाद ये वेबसाइटें उस जानकारी का इस्तेमाल हमें ईमेल भेजने या फिर टेक्स्ट मैसेज भेजने के लिए करती हैं और उन मैसेज को ब्लॉक करना मुश्किल भरा काम हो जाता है। कितने को ब्लॉक हम करेंगे, दिक्कत ये हो जाती। ये वेबसाइटें हमें जन्मदिन पर शुभकामनाएँ देती हैं, ठीक है, कुल मिलाकर के खुद के लिए तोहफा खरीदने के लिए हमको उकसाने का काम करती हैं। रेगुलेट करने की कोशिश काफ़ी समय से की जा रही है, लेकिन हम ये कदम अभी तक उठा नहीं पाए हैं।
इस साल मार्च में यूरोपीय डेटा प्रोटेक्शन बोर्ड ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर डार्क पैटर्न को पहचानने और उससे बचने के बारे में कुछ दिशा निर्देश जारी किए थे। तो सबसे पहले कौन आगे इसमें? यूरोपियन कंट्रीज़ हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका के संघीय व्यापार आयोग ने पिछले सितंबर में उपभोक्ताओं को, कंज्यूमर को धोखा देने और फंसाने के लिए डिजाइन किए गए डार्क पैटर्न में वृद्धि की चेतावनी दी थी, जो देखने में काफ़ी सहज लगते हैं। भारत की भारत की यदि हम बात करें तो भारत के दिशा निर्देश में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म द्वारा झूठी तात्कालिकता दिखाने, बास्केट में घुसने, कन्फर्म शेमिंग करने, कोई कार्रवाई करने के लिए मजबूर करने और सब्सक्रिप्शन के जाल में फंसाने जैसे मामले की पहचान करें और इनको रोकने के तरीके के बारे में बताया जाता है। 2021 में एक रिपोर्ट आई थी भारतीय विज्ञापन मानक परिषद की। इसमें अनुमान लगाया गया था कि 50 परसेंट से ज़्यादा ई कॉमर्स वेबसाइटें अपने उत्पादों को बेचने के लिए डार्क पैटर्न का उपयोग करती हैं। तो आज के टाइम में देखा जाए तो सही मायनों में चौथी औद्योगिक क्रांति का युग चल रहा है, जिसमें इंटरनेट टेक्नोलॉजी वाली बड़ी कंपनियों ने अपने या फिर तीसरे पक्ष के उत्पादों को बेचने के लिए डिजिटल उपयोगकर्ताओं के व्यवहार से जुड़े डेटा को इकट्ठा कर लिया है। इसके बूते इन, इन्होंने बहुत मुनाफा कमाया। कई देशों के साझे सकल घरेलू उत्पाद से भी इन्होंने ज़्यादा कमाई कर ली है। कई देशों की जीडीपी से ज़्यादा तक ये कमाई कर चुकी हैं। इसके बाद अगला जो एडिटोरियल यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं वो डिजास्टर मैनेजमेंट से रिलेटेड है। पार्टिकुलरली जी ट्वेंटी का एग्जाम्पल यहाँ पर दिया जाता है कि जी ट्वेंटी के मेंबर कंट्रीज़ यदि मिलकर के काम करेंगे तो कितने जल्दी हम जो है डिजास्टर से निपट सकते हैं। इंडिया के क्या क्या प्रयास किए जा रहे हैं उसके बारे में भी यहाँ पर बताया जाता है। G twenty summit and India success in disaster risk reduction. G twenty summit, इसके अलावा इंडिया ने सक्सेस हासिल किया है डिजास्टर रिस्क रिडक्शन में। ये काफ़ी हमें अपॉर्चुनिटी प्रोवाइड कर रहे हैं कि हम एक्सेलरेट कर सकते हैं इंटरनेशनल कोऑपरेशन को और बिल्ड कर सकते हैं रेजिलेंस टू रिस्क। रिस्क से कैसे करके हमें निपटना है, इंटरनेशनल कोऑपरेशन को कैसे करके बढ़ावा देना है, ये जी ट्वेंटी और इंडिया की तरफ से जो डिजास्टर रिस्क रिडक्शन किया गया है इसकी मदद से हम काफ़ी कुछ हेल्प ले सकते हैं। बहुत सारे आज के समय में डिजास्टर के रूप हमको देखने को मिल जाते हैं, जैसे कि कहीं पर जो है वॉल्केनिक इरप्शन देखने को मिल रहा है, कहीं पर सुनामी आई है, कहीं पर थंडर स्टॉर्म है, कहीं फ्लड है, अर्थक्वेक, ड्रॉट, ट्रॉपिकल साइक्लोन और अवलांचे। इतने किस्म के खतरा आज के समय में हमको देखने को मिलते हैं। जी ट्वेंटी समिट जो हुआ था नई दिल्ली में यस्टरडे में, यहाँ पर जो है कुछ कुछ बातें सामने आ गई हैं, जबकि United Nations General Assembly SDG summit New York में आयोजित होने वाली है नेक्स्ट वीक में, तो उसके लिए थोड़ा सा रास्ता निकल गया है यहाँ पर जी ट्वेंटी की बैठक से। रिस्क की यदि हम बात करें, कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के रिस्क को हमने झेला है। कुल मिलाकर के पॉलीक्राइसिस और वार जैसी कंडीशन हम देखते हैं। पूरी जो दुनिया है डेब्ट में डूबी हुई है, फूड इनसिक्योरिटी, इस प्रकार से कुछ जो है ऐसे टेस्ट हैं जो कि हमने अभी तक फील किए हैं। And all against the backdrop of climate crisis driving the extreme weather event that are occurring more frequently and with greater intensity. इसके अलावा आपको क्लाइमेट क्राइसिस देखने को मिलेगा जिसके चलते चलते एक्सट्रीम वेदर इवेंट हो रहे हैं और ये और भी ज़्यादा फ्रिक्वेंट हो गए हैं, बार बार आ रहे हैं और इनकी तीव्रता भी जो है तेज़ होते जा रही है। The rise in disaster is a trend not aberration. तो डिजास्टर में यदि वृद्धि हो रही तो हम ये नहीं कह सकते हैं कि ये प्रकृति के कारण हो रही है, बल्कि ये तो जो है हमारे ही कारण से हो रही है। यदि साल भर की पूरी की पूरी न्यूज़ आप उठा करके देखेंगे तो उसमें चाइना में डिस्ट्रक्टिव फ्लड आया है, ये देखिए, यूरोप में वाइल्ड फायर हुई, हवाई में आपको हॉटेस्ट मंथ देखने को मिला था जुलाई के महीने में। ये सारी चीज़ें ऐसी हैं जो कि this is said to become the new normal if more action isn't taken. ये यदि नॉर्मल, ये चीज़ कंडीशन क्या है, नॉर्मल हो जाएगी यदि हम कोई एक्शन टेक नहीं करते हैं तो। इसके बाद हमें देखना है कि ऐसी कौन सी कंट्रीज़ हैं जो इसके लिए पे कर रहे हैं या फिर ज़्यादातर असर किन के ऊपर पड़ रहा है। ज़्यादातर जो खतरा को झेल रहे हैं वो वल्नरेबल कंट्रीज़ ही हैं, कम्युनिटीज़ ही हैं जो कि पे कर रहे हैं ग्रेटेस्ट प्राइस इस डिजास्टर का। मेजॉरिटी ऑफ 50 कंट्रीज़ जो आती हैं वो मोस्ट वल्नरेबल एंड गरीब देश से आते हैं जो कि क्लाइमेट चेंज को झेल रहे हैं और इसके साथ साथ में डेब्ट इशू को ये फेस कर रहे हैं। India already among world's most disaster prone countries में आता है, तो हम इंडिया को नहीं बोल सकते कि इंडिया बच गया है या फिर इंडिया बच जाएगा। 2022 में 2022 का जो साल रहा था इसमें बहुत सारे डिजास्टर हम देखे, एक्सट्रीम वेदर कंडीशन हम देखे थे every day. While this year severe monsoon has caused widespread loss of livelihood and life. इस साल का जो मानसून रहा था उसने लोगों की रोजी रोटी और ज़िंदगी को भी तबाह कर दिया था। अब ऐसे कौन-कौन से सॉल्यूशन हैं जिनको हम लेकर के आ सकते हैं ताकि क्लाइमेट चेंज से हम बच सकें।
पहले नंबर की बात तो ये है कि हमें जो है मिटिगेशन के लिए, ठीक है, एंड सॉल्यूशन लेकर के आना है ताकि हम एडाप्टेशन कर सकें, मिडिटे मिटिगेशन कर सकें एट हैंड। तुरंत हम कैसे करके कोई भी चीज़ को मिटिगेट कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। इसके लिए हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल बनाए हैं, तो ये हमारे बेस्ट ब्लूप्रिंट माने जाते हैं पीस प्रॉस्पर्टी के लिए, together with commitment made Paris to limit global warming to डेढ़ डिग्री सेंटीग्रेड। हमने पेरिस में जो कमिटमेंट करे थे कि हम पृथ्वी का तापमान डेढ़ डिग्री सेल्सियस से नहीं बढ़ने देंगे, तो उसके ऊपर भी हमें काम करने की ज़रूरत है। इसके अलावा कुछ ग्लोबल फ्रेमवर्क हमें बनाना ताकि हम रिड्यूस कर सकें डिजास्टर के रिस्क को। एग्जाम्पल के तौर पर Sendai framework for disaster risk reduction. इसके अलावा सेंडाई फ्रेमवर्क प्रोग्रेस जो है उतने ज़्यादा आगे नहीं बढ़ पा रही है, तो इसमें हमें थोड़ा सा प्रोग्रेस करने की ज़रूरत है। वहीं यदि हम मई के महीने में इस साल देखें, यूनाइटेड मेंबर्स स्टेट ने कमिटमेंट किया था कि हम एक्सेलरेट करेंगे resilience building with renewed urgency. बताया जा रहा है कि रिजिलेंस बिल्डिंग क्लाइमेट से हम कैसे करके निपट सकते हैं, इसके लिए रिजिलेंस टेक्नोलॉजी या सॉरी रिजिलेंस जैसी कंडीशन हमें बताना बनाना पड़ेगा कि हम एग्जाम्पल के तौर पर एग्रीकल्चर में हम रेजिलेंस कैसे करके ला सकते हैं क्लाइमेट चेंज से लड़ने के लिए, तो हम इसके लिए मोटा अनाज की खेती कर सकते हैं, क्योंकि नॉर्मली जो फसल हम बोते हैं वो कभी तेज़ पानी गिरने के कारण, कभी तेज़ धूप पड़ने के कारण सूख जाती हैं। यदि हम मोटा अनाज लगाते हैं तो वो इन सब चीज़ों को झेल सकता है। इसके अलावा एग्रीकल्चर में बोला जाता है कि आप खेती के साथ साथ में पशुपालन का काम भी करिए, तो ये जो है क्लाइमेट रेजिलेंस की एक प्रकार से स्टेप है। कोविड नाइन्टीन से हमने बहुत सारी चीज़ें सीखी, जैसे कि हमें आप आस आपस में मिलकर के काम करना है, डिजिटल इनोवेशन लेकर के आना है, कंप्यूटर मॉडलिंग में फोकस करना है। इंडिया का कोविन डिजिटल वैक्सीन सिस्टम है, इससे हम बहुत सारी चीज़ें सीख सकते हैं। भारत की तरफ से बहुत सारे प्रयास किए गए हैं, जैसे कि डिजास्टर मैनेजमेंट प्लांट प्लान जो तैयार किया गया था पूरे के पूरे अट्ठाईस स्टेट में हमको देखने को मिल जाएगा। इसके अलावा मोर्टेलिटी फ्रॉम एक्सट्रीम वेदर, मौसम ख़राब है, कहीं पर डिजास्टर आया है, उसके चलते चलते जो मोर्टेलिटी है, मृत्यु दर है, वो काफ़ी कुछ कम हुई है इंडिया में। इंडिया का जो अर्ली वार्निंग सिस्टम है जो कि साइक्लोन के काम कर रहा है इंटायर कोस्ट लाइन में, इसकी सहायता से हम जो है 90 परसेंट जो मोर्टेलिटी है उसको कंट्रोल कर पाए हैं रिसेंट 15 इयर्स में यदि हम देखें तो। इसके अलावा हीट वेव से रिलेटेड एक्शन प्लान हम लाए हैं लोकल लेवल पर, इन इसने रिड्यूस कर दिया है हीट वेव की डेथ को 90 परसेंट तक। इसके अलावा रिसेंट जीरो डेथ हमको देखने को मिली साइक्लोन बिपरजॉय के द्वारा गुजरात में। इसने बताया है कि हमारे देश का जो अर्ली वार्निंग सिस्टम है वो बेहतर है।
इसके अलावा हमें देखना है कि एक फैक्ट है, there were rays of joy amidst the disaster as hundred of babies were reported to have been born to women who had been transported to hospital and shelter for safe delivery by the government before the cyclone. Cyclone आने के पहले कुछ लेडीज़ ऐसी हैं जो कि गर्भवती हैं, उनको बच्चा होने वाला है, तो उनको सेफ तरीके से हॉस्पिटल भेजा गया, शेल्टर रूम भेजा गया और उनकी डिलीवरी कराई गई। पंद्रहवें नंबर का जो फाइनेंस कमीशन आया है उसने इंट्रोड्यूस किया था कि हम जो है रिफॉर्म लेकर के आएंगे डिजास्टर रिस्क फाइनेंसिंग में, और टोटल एलोकेशन किया जाता है 28 बिलियन डॉलर का at the national and state level for the period of five year. पाँच साल के लिए 28 बिलियन डॉलर खर्चा किया जाएगा। इंटरनेशनल स्टेज की बात करें, इंडिया प्रमोट कर रहा है डिजास्टर रेजिलियंस को, सस्टेनेबिलिटी को। इसमें coalition for disaster resilience infrastructure है, global partnership for building resilience in infrastructure, इस प्रकार के प्रयास किए जा रहे हैं इंडिया की तरफ से इंटरनेशनल लेवल पर। कौन-कौन से ऐसे कदम हैं जिनको हमें उठाने की ज़रूरत है, तो अर्ली वार्निंग सिस्टम हमारा सबसे ज़्यादा मजबूत होना चाहिए, ठीक है। तो one of the most cost effective risk reduction method is early warning system for all, spearheaded by the UN with India support. United Nation भी इस बात पर जोर देता है कि हमें पहले ही पता चल जाना चाहिए कि कौन सी आपदा कब आने वाली है। यदि हमें 24 घंटा पहले भी पता चल जाता है तो हम जो है 30% डैमेज को रोक सकते हैं। इसके बाद global multi risk warning system होना चाहिए। ऑल काइंड ऑफ हजार्ड, चाहे उसमें बायोलॉजिकल हो, टेक्टोनिक हो या फिर टेक्नोलॉजिकल हो। इसके बाद ग्लोबल डाटा कैपेबिलिटीज़ को हमें इम्प्रूव करने की ज़रूरत है। हमारे पास में डेटा जब तक नहीं होगा तब तक हम अच्छे से कोई भी चीज़ को मैनेज नहीं कर सकते हैं। फाइनली हमें ये ध्यान रखना है कि कोई भी देश, कोई भी गरीब व्यक्ति पीछे ना छूट जाए जब भी हम कोई पॉलिसी को बनाते हैं तो।